हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Tricky Mart. फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Info Edge लिमिटेड के बारे में। आज हम इस कंपनी का फंडामेंटल Analysis लेंगे कि क्या आपको इसे लॉन्ग टर्म के लिए Hold करना चाहिए नहीं। एंड जैसे कि आपको पता है आईटी सेक्टर की एक कंपनी, अगर आपको नहीं पता मार्केट ट्रेंड अगर बोले तो आईटी सेक्टर काफ़ी है। एंड आईटी सेक्टर में फ्रेंड्स विप्रो, टीसीएस एंड उसके अलावा Info Edge का भी बहुत ज़्यादा डिमांड है। लेकिन फिलहाल अगर आप देखें फ्रेंड्स यहाँ पर तो आपको लास्ट वन ईयर से कंटिन्यूसली जो है आपको फिलहाल वन ईयर से नहीं बट वन ईयर में फिलहाल आपको जो है डाउनफॉल होते देखने को मिल रहा है। एंड स्पेशली इस वाले सिचुएशन में लास्ट दो से तीन महीने में जो है ये stock around thirty five to forty percent तक जो है करेक्शन ले चुका है। वो अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिल सकता है। कैसे मैं बोल रहा हूँ, आइए दिखा दो। अगर हमें पर फाइव ईयर्स की चार्ट पैटर्न देखें या फाइव ईयर्स की अगर रिटर्न भी देखें तो जैसा कि आप देखते हैं अराउंड चार सौ बत्तीस, साढ़े चार सौ परसेंट के आसपास आपको यहाँ पर रिटर्न देखने को मिल रहा है फाइव ईयर्स में। हम यहाँ अगर चार्ट पैटर्न देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ ये इस, इस चार्ट पैटर्न पर आप ध्यान दीजिएगा, स्टॉक नीचे गिरा, उसके बाद स्टॉक फिर से जो है ये प्राइस बढ़ा, फिर ऊपर गया अचानक से, फिर थोड़ा नीचे गया एंड उसके बाद देखें तो स्टॉक फिर से ऊपर जाता है, प्राइस इसका ऊपर जाता है, फिर थोड़ा अचानक से ऊपर उठता है, फिर अगर देखिए तो बहुत नीचे गिरता है। फिलहाल ये गिरा हुआ है, दैट मीन्स कि डाउनफॉल में है एंड नो डाउट आने वाले समय में फिर से ये ऊपर जाएगा एंड ऊपर जब आ जाएगा तो फिर से अपने ये रिकॉर्ड तोड़ेगा एंड उस समय आपको अच्छा खासा रिटर्न देखते होते हुए देखने को मिलेगा। लेकिन बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स क्या करते हैं कि ऐसे सिचुएशन में जब प्राइस इनकी कम हो रही होती है, जब प्राइस डाउनफॉल हो रहा होता है, तो यहाँ से नॉर्मली मोस्ट ऑफ इन्वेस्टर्स निकल जाते हैं। बट जब यही स्टॉक बहुत ऊपर जाने लगेगा तो बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स यहाँ पर अपने होल्डिंग्स बढ़ाने शुरू कर देते हैं। लेकिन जब प्राइस कम हो तभी स्टॉक्स की अगर बाइंग करें तो आप प्रॉफिट में रहते हैं। अगर हम इसकी fifty two weeks lowest and highest की बात करें तो फिफ्टी टू वीक्स हाईएस्ट में फ्रेंड्स ये स्टॉक सात हज़ार तक गया था एंड लोवेस्ट की अगर बात करें तो चार हज़ार तक फ्रेंड्स इसका फिफ्टी टू वीक्स लोवेस्ट है। मार्केट कैप की अगर बात करें तो fifty eight point four one thousand crore की जो friends fifty eight point four one thousand crore की इसकी मार्केट कैप है। ठीक है, अच्छी खासी इनकी मार्केट कैप आपको देखने को मिली है। एंड पी रेशियो की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिला फोर पॉइंट सेवन फोर, लेकिन इतना नहीं है, इससे थोड़ा ज़्यादा है, अराउंड सिक्स पर सिक्स के आसपास। फ्रेंड्स पी रेशियो फ्रेंड्स इस कंपनी का ना बहुत ही कम है। फ्रेंड्स हमने तो चार्ट पैटर्न देख लिया, अब हम देखते हैं इसकी financial number, balance sheet and साथ ही साथ इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न, क्या ये तीनों स्ट्रॉन्ग है। एंड इसके साथ ही साथ हम इसकी बिजनेस अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करेंगे, क्या आपको ये आने वाले समय में रिटर्न दे सकता है या नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना लेट किए। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ना फ्रेंड्स आपसे एक छोटा रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव एंड इंपॉर्टेंट Videos मिलती रहें। एंड उसके बाद हम सीधा चलते हैं इनके चार्ट पैटर्न पे। सो फ्रेंड्स हम यहाँ पर देख रहे हैं इनके क्वार्टरली नंबर्स। क्वार्टरली नंबर्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेल्स में 2021 के दिसंबर में इस कंपनी ने 419 करोड़ की सेल्स की है एंड इससे पहले तीन सौ चौंसठ करोड़ की एंड उससे पहले तीन सौ दैट मीन्स कि लास्ट तीन, इससे पहले अगर देखें तो लेस देन 400 करोड़ में इनकी सेल्स होती थी, लेकिन दिसंबर क्वार्टर में इनकी सेल्स हुई है 419 करोड़ की। दैट मीन्स कि सेल्स कंपनी, कंपनी जो है सेल्स अपना अच्छा खासा रेवेन्यू बोल सकते हैं इसे, ठीक ठाक टाइम टू टाइम ग्रो कर रही है एंड क्वार्टरली इनका ग्रो हुआ है। एक्सपेंसेस की अगर बात करें तो 304 आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स, 304 करोड़ का एक्सपेंसेस है, इससे पहले 330 करोड़ के आसपास थी। दैट मीन्स कि कंपनी अपने एक्सपेंसेस भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जो है अच्छा खासा अपना मेंटेन करते हुए आपको देखने को मिल रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की अगर बात करें तो जैसे कि देख सकते हैं थर्टी फाइव करोड़ था सितंबर दैट मीन्स सेकंड क्वार्टर में, बट हंड्रेड एंड फोर्टीन करोड़ आपको देखने को मिल रहा है दिसंबर दैट मीन्स कि 2021 के थर्ड क्वार्टर में। एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी आपको अच्छा खासा आपको यहाँ पर जंप होते हुए देखने को मिल रहा है, दस परसेंट थे अराउंड सत्ताईस परसेंट के आसपास, दैट मीन्स कि ऑलमोस्ट तीन गुना। बट यहाँ पर अगर आप फ्रेंड्स देखें अदर इनकम, तो यहाँ पर आपको एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्टर देखने को मिलेगा कि कंपनी का अदर इनकम ही बहुत ज़्यादा है। सितंबर क्वार्टर में 8,315 करोड़ थी एंड फिलहाल वाले क्वार्टर में दैट मीन्स कि सेकंड क्वार्टर में 4,801 करोड़ के ऑलमोस्ट हाफ यहाँ पर आपको अदर इनकम होते हुए देखने को मिल रहा है। अदर इनकम कैसे होता है, मैटर करता है कि बिजनेस कंपनी का जो अदर बिजनेस क्या है वहाँ से अगर कुछ इनकम आता है तो उसे फ्रेंड्स अदर इनकम में रखा जाता है। इससे पहले अगर बात करें तो कंपनी का अदर इनकम बहुत ही कम था, less than less than hundred less than thousand crore के आसपास था। लेकिन इस लास्ट टू क्वार्टर की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको इनकी अदर इनकम में ग्रो अच्छी खासी होते देखने को मिलेगी। अदर इनकम इनको कहाँ से आता है? Zomato, one eighty seven communication, Naukri dot com and इस प्रकार की जो भी आ, बोल सकते हैं आप स्टार्टअप कंपनी से टेक टेकी टेकी वाली जो स्टार्टअप कंपनी से जिसे नॉर्मली स्मार्टफोन से ऑपरेट किया जाता है, जिनके बिजनेस को बिजनेस को नहीं बट जिनका सर्विस लिया जाता है, उस टाइप की कंपनी से मैंने फ्रेंड्स Info Edge की अच्छी खासी आपको होल्डिंग देखने को मिलेगी। रिसेंटली मैंने जोमेटो को कवर किया था एंड वहाँ पर भी हमें Info Edge की स्टॉक होल्डिंग अच्छी खासी देखने को मिली थी। इनके इसके अलावा जो भी आईटी सेक्टर की कंपनी, आईटी सेक्टर नहीं बट जो कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो हैं उनमें आपको Info Edge की अच्छी खासी होल्डिंग होते हुए आपको देखने को मिलती है। एंड जब वो वो कंपनियां जब ग्रो करती है, जब उन कंपनीज का बिजनेस या फिर ग्रोथ अच्छा होता है, प्रॉफिट निकलता है, तो Info Edge का भी अदर इनकम यहाँ पर आपको बढ़ते हुए देखने को मिलता है। इनका ज़्यादातर हिस्सा जो नेट प्रॉफिट जो प्रॉफिट आता है ना इनका नौकरी डॉट कॉम या फिर नौकरी के वेबसाइट वाले जो भी है उस वाले प्लेटफॉर्म से जो है यहाँ पर इनको अदर इनकम ज़्यादा आपको आते हुए देखने को मिलेगी। मैं आपको ये पांच, जब आप मैं जो आपको ये फोटोज़ दिखा रहा हूँ ना, यही सारे कंपनीज हैं जिनमें Info Edge ने अपनी अच्छी खासी होल्डिंग बना कर रखी है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर बात करें तो जैसा कि देख सकते हैं eight thousand three hundred thirty six था सेकेंड क्वार्टर में एंड थर्ड क्वार्टर में four thousand nine hundred. That means ये हम बोल सकते हैं ऑलमोस्ट हाफ हुआ है इनका net profit as compare to second quarter, ठीक है। दैट्स वाई यहाँ पर आपको शायद प्राइस में आपको डाउनफॉल होते हुए देखने को, नेट प्रॉफिट में एंड share price में आपको डाउनफॉल होते हुए देखने को मिला। नेट प्रॉफिट की बात करें तो सेकंड क्वार्टर में seven thousand three hundred and third quarter में four thousand five hundred and ninety eight crore की आपको यहाँ पर नेट प्रॉफिट होते हुए देखने को मिल रही है। दैट मीन्स कि आपको क्लियरली देखने को मिल रहा है कि इनकी अर्निंग पर शेयर हो या फिर नेट प्रॉफिट यहाँ पर आपको डाउनफॉल होते हुए देखने को मिल रहा है बिकॉज ऑफ अदर इनकम इनका कम था इस बार।
यहाँ अगर हम इसके पी रेशियो की बात करें तो जैसा कि बताते हैं सिक्स पॉइंट एट एट आपको देखने को मिल रहा है एंड वही इसका सेक्टर पी 86.04 है। आप बोल सकते हैं फिलहाल अभी स्टॉक फिलहाल आपको कम अंडर वैल्यूड आपको स्टॉक ट्रेड होते हुए देखने को मिलेगा, लेकिन as per the book value आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको 10.58 का जो है पीबी रेशियो देखने को मिल रहा है। बता दूं आपको पीबी रेशियो आईटी सेक्टर्स में मैटर मैटर नहीं करता है, तो आपको पीबी रेशियो के बेसिस पे किसी भी स्टॉक को आईटी सेक्टर के स्टॉक्स को जज करना थोड़ा गलत हो जाएगा। So let us ignore the PB ratio. आइए हम इनकी फाइनेंशियल नंबर देख लेते हैं। और फाइनेंशियल नंबर की बात करें फ्रेंड्स तो हम देख रहे हैं कॉन्सोलिडेटेड में एंड लास्ट फाइव इयर्स की बात में ईयर ऑन ईयर में ग्रोथ होते हुए देखने को मिली थी इन द रेवेन्यू, बट 2021 में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको यहाँ पर सेल्स कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं ग्यारह सौ बीस करोड़ के। बट जब यहाँ पर हम नेट प्रॉफिट में आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जिस ईयर में इनका सेल्स कम था उस ईयर में इनका नेट प्रॉफिट बहुत ज़्यादा होते हुए आपको देखने को मिलेगा, सोलह सौ बीस करोड़ का फ्रेंड्स नेट प्रॉफिट। ऐसा क्यों? जैसा कि मैंने आपको दिखाया इस कंपनी का अदर इनकम 2021 के सेकेंड एंड थर्ड क्वार्टर में 4000 एंड 7000 करोड़ के आसपास आपको होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड दैट्स वाई यहाँ पर आपको 2021 में इनके रेवेन्यू इतना ज़्यादा आपको देखने को मिल रहा है, जहाँ इनका सेल्स भी कम था। एंड वही 2020 में 483 करोड़ के इनके रेवेन्यू थे, सॉरी नेट प्रॉफिट था, एंड 2019 में 902 करोड़ की। तो इस बेसिस पे अगर देखें info edge जैसा अपना प्लान बना रहा है, स्टार्टअप कंपनीज में अपना पैसा लगा रहा है, अपने पोर्टफोलियो स्ट्रॉन्ग बना रहा है, उसके साथ साथ इस कंपनी का जो अपना बिजनेस है वो भी अच्छा खासा आपको ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये कंपनी आने वाले समय में आपको अच्छा खासा रिटर्न्स दे सकती है। अब हम देख लेते हैं फ्रेंड्स इस कंपनी का बैलेंस शीट। अगर हम बैलेंस शीट की बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पर आप इनका रिजर्व एंड सरप्लस देख सकते हैं 4435 करोड़ की फ्रेंड्स इस कंपनी की 2021 के रिजर्व एंड सरप्लस है। एंड इससे पहले 2269 करोड़ की फ्रेंड्स इनकी रिजर्व एंड सरप्लस थी। इससे पहले अगर आप देखें तो लेस देन 3000 ही जो है लास्ट फाइव ईयर्स इनकी रिजर्व एंड सरप्लस था, लेकिन 2021 में रिजर्व एंड सरप्लस 4435 करोड़ आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। क्या कंपनी ने लोन लिया है? लॉन्ग टर्म बोरोइंग की अगर बात करें तो जस्ट 0.07 करोड़ एंड इससे पहले 0.24 करोड़ था। दैट मीन्स कि कंपनी अपना ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री होने की कोशिश कर रही है एंड अपना डेप्ट भी ऑलमोस्ट कम कर चुकी है, जीरो बोल सकते हैं आप इसे, क्योंकि कंपनी के पास कैश एंड रिजर्व अच्छा खासा आपको देखने को मिल रहा है। क्या कंपनी के पास शॉर्ट टर्म बोरोइंग ली है? दैट मीन्स कि कंपनी किसी भी कॉर्नर से, तो जैसा कि बोल सकते हैं फ्रेंड्स कंपनी ने शॉर्ट टर्म बोरोइंग भी नहीं ली है, तो बोल सकते हैं कंप्लीटली ये डेप्ट फ्री कंपनी है, बहुत ही अच्छी कंपनी है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट देख लेते हैं कि कैसा है इनके कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में परफॉर्मेंस। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स 2020 में इस कंपनी का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट था four thousand sorry four hundred and twenty seven crore की, बट 2021 में 635 करोड़ के फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखने को मिलती है cash and cash equivalent. Last five years की अगर आप रिकॉर्ड देखें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि लास्ट फाइव ईयर्स में सबसे ज़्यादा इसी ईयर में जो है कि इस कंपनी ने कैश एंड कैश इक्विवेलेंट अपना इकट्ठा किया है।
एंड शायद आप बोले कि ट्रेड रिसीवेबल शायद कुछ बैलेंस हो, तो जैसा कि आप सिर्फ और सिर्फ 5.39 करोड़ की जो फ्रेंड्स ट्रेड रिसीवेबल यहाँ पर आपको बैलेंस देखने को मिले। बाकी बाकी जो है यहाँ पर आपको कंप्लीटली कंपनी के पास आ जाता है time to time. That's why आपको यहाँ पर कैश एंड कैश इक्विवेलेंट अच्छा खासा आपको देखने को मिल रहा है। तो जहाँ तक हमने फाइनेंशियल नंबर देखा एंड बैलेंस शीट, कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, अफलातून इसकी आपको देखने को मिले balance sheet and financial number. आप यहाँ पर अच्छी खासी आने वाले समय में आपको नंबर्स और भी अच्छे देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि इस कंपनी ने जिस जिस कंपनी में जिस स्टार्टअप में अपना इन्वेस्टमेंट किया है वो कंपनी अगर ग्रो करती है तो नो डाउट कि इस कंपनी को भी अच्छा खासा, that means info edge को भी अच्छा खासा आपको रिटर्न नेट प्रॉफिट बढ़ते हुए देखने को मिल सकता है। अब हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो प्रोमोटर्स की होल्डिंग है thirty eight point four percent के आसपास, एफ I S की होल्डिंग है thirty six point three seven percent के आसपास एंड डी एस की holding fourteen point three seven percent के आसपास। एंड वही अगर हम पब्लिक की होल्डिंग बात करें फ्रेंड्स तो सिर्फ और सिर्फ ten point seven eight percent के आसपास जो है पब्लिक की होल्डिंग है। प्रोमोटर्स की holding and F I S and D I S की अगर बात करें तो अच्छी खासी यहाँ पर आपको नंबर देखने को मिल रही है। दैट मीन्स कि शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इनकी आपको अच्छी खासी देखने को मिल रही है। फंडामेंटली ऑलमोस्ट आप इसे स्ट्रॉन्ग बोल सकते हैं, ऑलमोस्ट नहीं, हाँ, कंप्लीटली स्ट्रॉन्ग है। बट इनकी सेल्स किसी क्वार्टर में कम होती है, किसी क्वार्टर में ज़्यादा। कि क्या प्रमोटर्स की होल्डिंग प्लेज में है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स प्लेज में बिल्कुल भी नहीं है, कंप्लीटली प्लेज फ्री है प्रमोटर्स की होल्डिंग। ठीक है, हम देख लेते हैं एफ I S की होल्डिंग के बारे में। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर एफ I S की होल्डिंग थोड़ी बहुत आप देख सकते हैं कि डाउनफॉल होते हुए आपको देखने को मिल रही है। दिसंबर ऑफ 2020 में 40.54% का था एंड दिसंबर 2021 में 36.37% की आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। दैट मीन्स कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जो है एफ I S अपनी होल्डिंग थोड़ी बहुत जो है लूज करते हुए आपको देखने को मिल रही है। डी I S की बात करें तो डी I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। दिसंबर क्वार्टर ऑफ 2020 में 11.4% था एंड आज 14.37%। दैट मीन्स कि जो एफ I S ने सेल किया उसे डी I S ने बाय कर लिया। पब्लिक की अगर बात करें तो पब्लिक की होल्डिंग भी आपको थोड़ी बहुत जो यहाँ पर आपको अप डाउन अप डाउन होते हुए देखने को मिल रही है। सो पब्लिक की होल्डिंग के बेसिस पर अगर बात करें तो ठीक है, कोई इशू नहीं है, ठीक ठाक है इनके share holding pattern, balance sheet and financial number सब कुछ हमें परफेक्टली देखने को मिल रही है, अच्छी खासी है। सो, जैसा कि हमने अब देखा फंडामेंटल एनालिसिस कर लिया, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है एंड अच्छी खासी अपनी परफॉर्मेंस भी दे रही है। इवन इनकी अदर इनकम अच्छी खासी आपको देखने को मिल रही है एंड आने वाले समय में और भी ग्रो कर सकता है, इनका अदर इनकम बढ़ सकता है। अगर कंपनीज लाइक जोमेटो, 197 कम्युनिकेशन या फिर इसके अलावा जिस भी कंपनीज है नौकरी डॉट कॉम वगैरह, इनकी अगर रेवेन्यू बढ़ती है तो नो डाउट कि Info Edge का फिर रेवेन्यू आपको नेट प्रॉफिट बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। और अगर नेट प्रॉफिट बढ़ेगा तो क्वार्टरली नंबर से इंप्रूव होंगे एंड क्वार्टरली नंबर से इंप्रूव होंगे तो ये जो 4000 आपको ट्रेड करते होते हुए देखने को मिल रहा है, फिफ्टी वीक्स हाईएस्ट इसका अगले पाँच सालों में चेंज होकर के कुछ और भी हो सकता है। हो सकता है कि ये 8000 या फिर 9000 के आसपास भी चला जाए अपने फिफ्टी टू वीक्स हाईएस्ट में। सो, इसके लिए अगर आप फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो ऑब्वियसली आपको एटलीस्ट फाइव ईयर्स तक जो है इस कंपनी को होल्ड करना होगा, तभी जाकर के आपको अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पर देखने को मिल सकता है।
ठीक है फ्रेंड्स, ये कंपनी है Info Edge India limited. नौकरी जैसे कि बोलते हैं N S C N B S C दोनों में ट्रेड करता है, ये नौकरी बोल सकते हैं। तो नॉर्मली आप नौकरी भी सर्च करोगे तो आपको Info Edge मिल जाती है। दैट्स ऑल फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी एंड इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप बाय करने की कोशिश कर रहे हैं, जी हाँ, आप जा सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। फिलहाल अगर देखें शॉर्ट टर्म में यहाँ पर आपको डाउनफॉल देखने को मिला है, अराउंड थर्टी फाइव परसेंट तक जो ये गिर चुका है। अब एट द एंड में ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए थी, ना कि बाइंग या फिर सेलिंग का आपको कॉल या फिर डिसीजन या फिर सजेशन देने का। ये चैनल कभी भी एडवाइस रिलेटेड काम नहीं करता है, सिर्फ और सिर्फ एक स्टडी पर्पज़ के लिए है। दैट्स ऑल फ्रेंड्स, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat and thanks for watching this video. जय हिंद।